क्या रोहिट शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया फिलहाल अपने पीक पर है? वेल ये सवाल इसलिए हम पूछ रहे हैं क्योंकि टीम इंडिया ICC के द्वारा जारी की गई रैंकिंग के सभी पैमानों में फिलहाल नंबर वन टीम हाँ सारे पैमानों में नंबर वन टीम टीम इंडिया आप वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप की बाद कीजिए 2023 पर शिस वहाँ पर भी नंबर वन टीम इंडिया हाला कि मेरे मन में बार बार एक सवाल आता है क्यार अगर हर जगे हम नंबर वन है तो फिर हम टूनामेंट क्यों नहीं जीते हैं अब इसकी एक वज़ा तो यह है कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप हम जीत जाते हैं अगर वो एशिया में होते हैं क्योंकि अश्वन जड़ेजा हमारे पीक प्लेयर हैं और जब इंग्लैंड या उस्ट्रेलिया न्यूजिलैंड में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप होती है तो वहाँ पर हमारे कंपेरिजन में दूसरी टीमों को थोड़ा एज मिल जाता है इस वज़ा से वो जीट जाते क्योंकि उनके घर का मैच होता है हमारे घर में मैच होता तो शायद हम भी जीट जाते हैं और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप हमारे पास होती ओडियाई वर्ल्ड कप हमें जीतना चाहिए था वो हमारा बनता था उसका घम उसका दुख हमें रहेगा और टी ट्वेंटी में मुझे अभी भी लगता है कि बीती दो टीम गई थी वो टीम कहीं न कहीं एक क्योस में गई थी और वो डिज़र्व नहीं करती थी जो दो टी और हमारा हार जाना तो 2019 वर्ड कप हम जीत सकते थे जो हमारे 2023 वर्ड कप हम जीत सकते थे ओडियाई में दोनों बार हमारे पूरे चांसे थे टी ट्वेंटी वर्ड कप थोड़े हम कमजोर रहे हैं इस बार देखते हैं कि क्या होता है लेकिन फिलाल अगर आप इंडिया करक पातार सबसे ज़्यादा जीत के अगर बात की जाए तो टीम इंडिया 17 सिरीज जीत चुकी है घर पर जो काबिले तारीफ है और किसी भी देश ने कभी भी क्रिकेट के तहास में इतनी ज़्यादा टेस्ट सिरीज नहीं जीती घर पर मतलब ऐस्टेलिया का दो मरतबा पीक रहा है एक मरतबा 1994 से लेकर 2001 तक था चब ऐस्टेलिया ने 10 सिरीज जीती थी और उसके बादी ऑस्टेलिया ने 2004 से लेकर 2008 के भी एक बार अपना दबदबा दिखाया था जब उन्होंने back to back 10 सिरीज जीती वेष एंडिज जो पुरानी व में आठ सिरीज लगातार घर पर जीती थी लेकिन टीम इंडिया सत्रा सिरीज जी चुकी है और I don't think ये तियास में कोई भी टीम इसके आस अलगे सत्रा सिरीज में अश्विन जड़े जाखे भी भूमिका बहुत है मतलब यार 2010 से 2024 में बीते 14 सालों में ये दोनों प्लेयर टीम इंडिया की रीड की हड़ी बने हुए है और लगातार मैच्चे से आपको जतार है लेकिन रोह शर्माई कप्तानी में भी कुछ तो खास इंग्लैंड को हरा चुकि है इंग्लैंड खास इसलिक कह रहा हूँ कि इंग्लैंड वाली ये सिरीज काफी इंपॉर्टेंस रखती थी क्योंकि जब से बेस्बॉल दोर की शुरुआत हुई तब से आठ सिरीज हुई थी और आठ में एक भी सिरीज जो है वो बेंस्टोक औ और बेंडन मकलम हरे नहीं थे तो लगातार वो सिरीज पर सिरीज जीत रहे थे इंड्या ने उने हराया और हराने के बाद उनका सपना चटना चुरूआ वो तीन एक से पीछे हैं वो जो एक मैस हम हरे भी थे वो भी मैस पूरा हमारे फिवर में था और गलती से हम हर गए त जबरदस मैच था वो भी और Ben Stokes ने उसे अपने टेस्ट करियर की सबसे अच्छी जीत बता दिया था लेकिन इंडिया ने कमबैक किया है और इस कमबैक कासर यही है कि इंडिया फिलाल एक बहुत पावरफुल टीम है और लेस जिस होब की जब साथ तारीक से अगला टेस्ट माश शुरू हो तो इंडिया उन्हें चार एक सहरा है क्योंकि शुरवात में लग रहा था कि इस ड्वलो टीसी में इंडिया कमजोर है और सबसे बड़ी बात है कि यह सेरीज हमने नए लड़कों के साथ जीती है जाता लड़के हमारे वो थे जो कमजोर लड़के थे नए लड़के थे जिनको पहली बार मौका मिला था और वो परफॉर्म करने आया और उसके बाद उन्होंने टारीफ बनती है लेकिन टेस्ट क्रिकेट जबरदस है जबरदस है अब मुझे लगता है रिशब पंद जब आ जाएंगे विराट कोली लोट आएंगे तो टीम इंडिया जो है वो और ज़्यादा बहतर आक्रामक टीम जो है वो नज़र आएगी और इस टीम के पास बहुत सारे असेट्स है हलाकि 17 सेरीज जो हमने जीती है उसमें 4-0 से हमने ऑस्ट्रीलिया को और आया है 2-0 से वेस्टेडीस को और आया है 3-0 से अफ्रीका को 3-0 से न्यूजिलैंड को 4-0 से इंगलादेश को फिर ऑस्ट्रीलिया आई थी जिसने 2-1 से हमसे हार हुई थी उनकी वो हम जीते थे एक मैच हम हार गए थे जो रूट ने चाख खेला था निजुलैंड को एक शोने से शुरलंका को दो शोने से ऑस्टेलिया को दो एक से और इंग्लैंड को फिलाल तीन एक से हमने ये सिरीज हरा कर अपना दबदबा जो है वो 17 सालों से कायब रखा है 17 सालों से हम टॉप पर हैं मुझे लगता है कि इस बार भी जो साबसे इंडिया खेल रही है टेस्ट में और इंग्लैंड जैसी बड़ी टीम को हमने आराया है हमारा चांसेस बहुत जादा हमारे है कि हम फिर कौलिफाई करेंगे और हम जाएंगे हम डबलू टी सी का फाइनल लेकिन फिर वही समस्या कि इस बार फाइनल फिर वहाँ पर है बाहर विदेशों में इंग्लैंड या कहीं पर है लेस जो सूप कि हम वहाँ जाएं परफॉर्म करें और एक बार फिर हम जलवा जो है जलाल करें और इस बार जीत कराएं दो बड़े मौके हैं रोजचर्मा के पास दव आईसी स्टॉफिक लिए